आज मैं आपको सर्दियों के लिए गरम टोपा बनाना सिखा रही हूँ वो भी बिना सलाई के और बिना क्रोसी आगे और इसे बनाना में आपको इतने आसान तरीके से सिखाऊंगी कि आप वीडियो को देखते ही बना लेंगे और इसे बनाने के लिए हमने लिए पचास ग्राम मून पचास ग्राम मून में मीडियम साइज के लिए आसानी से टोपा बनकर तैयार हो जाता है और जब आप बड़ी साइज के लिए टोपा बनाते हैं तो आपको लेना है सो ग्राम मून सो ग्राम उन में एक बड़ी साइज का टूपा बन जाएगा और एक छोटी साइज का टूपा बन जाएगा ठीके तो इस तरहें आपको उन लेना है उसके बाद अब आपको लेना है कि आप किस साइज के लिए बना रहे हैं तो उसी साइज का एक पुराना टूपा ले लिजि आप इसको डबल कर देंगे, तो इस तरह हमें गुलाई कापता चल गया है, और आपको फिल लेना है लंबाई कनाप, आप चाहें तो सिर्षे भी ले सकते हैं, इसे हमने फैला कर रख लिया है, अब आपको उन निकालना है, तो उन आपको कैसे निकालना है, तो इसके लिए मै लंबाई आपको कैसे रखना है, तो इस तरह आपको चैट करना है, जो भी टोपा की साइज है, उससे आपको कार्डबोर्ड की लंबाई डबल रखना है, इस तरह आपको लेना है उन, तो इस तरह आपको उन रखना है, इसके उपर, यहाँ पर एक साइटमने निकाल दी हो इस तरह आपको उन इसमें घुमाते जाना है और जब आप काटते हैं तो आपको ध्यान देना है कि जहां पर एक खुला हुगा धागा था उधर यह आपको फिर रूक लेना है और उन को काटकर निकाल लेना अब जोंट वाली साइट को छोड़ देंगे खुली वाली साइट क तरह मैं इसको काटकर निकाल लेंगे इस तरह आपको औन के धागे बरावर सायज के मिल जाएंगे तो यहाँपे आपके हर एक धागा बिल्कुल बरावर से रहेगा हूं आपो छह थागे निकाल लेते हैं में इस Epic को निकाल लिए धाब सलुभाज हाँ order. अब आपको इसके ऊपर से जोईंट वाली साइड को डालना है वह बाहर की साइड निकाल लेना है अब इस जोईंट वाली साइड में से एक खुली वाली ऊनकोम निकाल देंगे. तो यहां पे इस तरह का बंदता जाएगा अब इसी तरह हमें धागी यहां पर बांगते जाना है इनके धागी को आपको डवल में फोल्ड करना है पहले इस तरह पकड़ा अब इसको उपर की साइड कर दिया और जोंट वाली साइड को नीचे से निकाल दिया और इसको इसके अंदर से डाल दिया, अब इसी तरह हमें धागे डाल दे जाना है, इसके उपर से ले जाना है, फिर आपको नीचे की साइड पकड़ना है, और इसी मैंसे इन खुले हुए धागों को निकाल देना है, तो एक बारा फिर ध्यान से देखिए, इस तरह है डबल किया, और नीचे इस तरह बरावर से इसको मिलाते जाएंगे तो इस तरह आपको पहले इसमें छे धागे डालना है अब छे धागों को जब हमने डाल दिया है तो नीची की साइट बारा धागे आपको मिल जाएंगे कासे तो चार-चार धागों को मिम एकसाइट कर देंगे इस अब इहाँ पेक कुछ आपको रख देना है जिससे खिसके गनिये । किने खिस को सबस्के गनी और आपको बनाने में आसानी कि अब आपको इन चार धाग ना तो इसे बनाना बहुत आसान होता है आपको बिल्कुल चोटी की तरह ही इसे बनाना है इस तरह आप धीरे हाथों से बनाएंगे तो बहुत फिनिसिंग के साथ ये बनकर तयार हो जाएगी अब इसकी लंबाई कितना रखना है तो आप टोपा से एक बार चेक कर लीजिए ये उठा लिए हमें टोपा ठीक है अब यहाँ पर इसकी लंबाई को इस तरह चेक करना है तो जैसे कि इसकी लंबाई है नो इंच तो नो इंच ही हम यहाँ पर रखेंगे इसको छोड़ना है और यहाँ पर नो इंच रखेंगे तो थोड़ा से इसको और बनाएंगे अब यह नोईज बरावर से आ गया है अब यहां पर एक फंदा को आगे बढ़ाते हुए एक धागा को लेना है आपको और इस तरह इसको बांद देना है ठीक है यहां पर बांद दीजिए अच्छे से यह अच्छा टाइट बन गया है तो इसी तरह हमें उन के धागों से चोटियों बना कर पूरी एलास्टिक को कवर करना है तो आइडिया बिल्कुँ सेम रहेगा आपको सेम आइडिया से बनाते जाना है और पूरी एलास्टिक को कवर करना है तो सेम आइडिया से हमने बाइस अब आसे प्लट रखना है अब यह सीधा था अब इसको जोंट करना है तो इस तरहें चोटियों को आपको पकड़ना है और अच्छे से मिला कर रखिए और यहां पर आपको तीन फंदों को छोड़ देना है एक, दो, तीन और चौटी पंदे से हम सिलना शुरू करेंगे तो एक आपको सुई लेना है और अच्छे से नीचे की साइड बांध लेना है उसके बाद यहाँ पर इस तरह एक एक धागे को उठा लेना है जो बंधा हुगा धागा है उसे के अंदर से आपको सुई को निकाल देना है जिससे निकलेगा नहीं अब उसके बाद बस आपको एक धागा इसका लेना है एक धागा इसका लेना है और सुई को निकालते जाना है अब आपको हर धागे में से एक एक धागा लेते जाना है इस तरह इसको सिलना है एक धागा इसका लिया और एक धागा इसका लिया फिर एक धागा इसका लेना है और एक धागा इसका लेना है इसी तरह आपको धागे डालते जाना है जब आप लास्ट में आ जाते हैं, तो यहाँ पर अच्छे से बांध का धागे को कट का निकाल लीजिए, अब यहाँ पर हम इसको बांध देंगे और का डाल लेंगे, अब इसी तरह हमें सारी चोटियों को इसमें जॉइंट करते जाना है अब यहां से फिर सुरू करेंगे और इसको पूरा करेंगे उसके बाद फिर इसको जॉइंट करना है इसी तरह हम सारी चोटियों को इसमें जॉइंट कर देंगे तो इस तरह आपको इसे सिल कर कम्पूलीट करना है और शिलते समय आप चाहे तो यहाँ पर क्लिप लगा सकते हैं जिससे धागा निकलने का बर एंग ढार नहीं रहे उसके बाद आपको चाहिए चोटी सुई और उसमें चाल लेयर में धागे को डाल लीजिए तो तुर्पई वाली सुई में हमने चाल लेयर में धागे को डाल कर अच्छे से बांध लिया है उसके बाद बस आपको दोनों कॉनर को इस तरह पकड़ना है इस तरह पकड़िए औ और इसको अच्छे से जोइंट लगा दीजिए इसको सिलते जाएए इस तरह आपको इससे सिलना है इसको सिलने के बाद अब यहां पर जो गेफ है उसे कवर करने के लिए हमें एक चोटी गवर बनाना है तो सेम आइडिया से हम इसी तरह एक चोटी को गवर बना देंगे तो यह आप इमने फिर छह दागे को ले लिया है एक दागे को लेंगे और इसको गुमा कर अपने सामने रख लेंगे इस तरह आपको इसे कवर करते जाना है इस तरह आपको बनाते जाना है और धागों को अच्छे से खिसकाते जाना है जिससे कोई भी धागा एक दुसरे के उपर ना चड़े चार चार धागों को फिर पकड़ेंगे और बस बनाते जाएंगे तो चार धागी यह हो गए है और चार धागी यह हो गए है इस तरह चोटी को बना का तैयार कर दिया है अब इसको बस पकड़ना है और इसमें जॉंट कर देना है तो पहला जॉंट हम इस साइट से लगाएंगे और दूसरा पकड़ते हुए इसको कम्प्लीट कर देंगे तो पीछे की साइट से जॉंट लगाएंगे तो सीम आइडिया से आपको पूरे टूपा को सिलकर कम्प्लीट करना है अब यह पूरा सिलकर तयार हो गया है अब बस यहां पर बांद देंगे और धागे को काट लेंगे इस तरह ही पूरा सिलकर कम्प्लीट हो गया है अब आपको क्या करना है कि अभी उल्टा लखा हुआ है अब इसको पकड़ना है और इसको सीधा करना है अंदर की साइड से इसको निकाल लेना है इस तरह तो इह हो गया है सीधा सीधा करने के बाद एक स्किल से इसको सीधा कर लीजिए एक लाइन खीच कर इस तरह आपको सीधा बनाना है तो इस तरह आपको एक सीधी लाइन खीचना है जिससे जो चोटी बड़ी थोड़ी बहुत हो जाती है उसको आपको सीधा कर देना है उसके बाद अब आपको ओन डा तो अभी हमने इसको खुला छोड़ दिया है ठीक है अभी बांदगा नहीं है इस तरह आपको दागे डालते जाना है कि इस तरह दागे को निकाल लाएं एक चोटी के पास से अब दागे को काट लेना है कातने के बाद बस इसको अच्छे से खीचेंगे इस तरह खीच कर अच्छे से यहां पर बांद लीजिए इस तरह आपको अच्छे से बांदना है उसके बारे यहां पर दो इंच आपको दागों को छोड़ना है जिससे इसमें सुन्दर से लुका जाएगा ठीक है और बाकी के दागा को काटके हम निकाल जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि कितना सुन्दर टोपबन का तयार हो गया है और यह रहेगा आपको बोडर की तरह जो कान की नीचे रहेगा ठीक है इसे आप इस तरह फोल्ड कर सकते हैं अब आप चाहू तो अपनी पसंद की हिसाफ से इसमें डेकुरिशन कर सकते हो जिससे इसमें और सुन्दर लुका जाएगा आप चाहें तो इसमें पॉंपुम बना कर लगा सकते हैं या धागे से तितली भी बना कर लगा सकते हैं जिससे इसमें सुन्दर से लुका जाएग तो इसमें मैं भाइट कलर की तितली बना कर इसमें जॉइंट कर रही हूँ तो इस तरह हमने साइट से थोड़ा सा डेकॉरेशन इसमें कर दिया है आप देख सकते हैं आपकी कितना सुन्दर इसका लुक लग रहा है तो इस तरहें आप बिना सिलाई के और बिना किरोशिया के बहुत सुन्दर टूप बना कर तयार कर सकते हैं आप आप बनाएए ट्राई कीजिए वो कोई भी डाउट को कमेंट करके जरूर पूछिए थेंक्यू धन्यबाग सब्सक्राइब करें राधिका टेटोरियल्स को सिलाई से जुड़ी हर एक चीज़ सीखने के लिए और बेल बटन दवाए ताकि मेरी हर एक वीडियो आप तक पहुच सके